अब हमने देखा है Trojan horse तो बहुत खतरनाक है, एक और चीज़ भी बड़ी खतरनाक होती है, तो हम उसको समझने की कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ पे हम जब बात करेंगे, अब keyloggers की बात करेंगे, तो इसको समझाने के लिए मैंने क्या कर रखा है, एक सिस्टम और इन्वॉल्व कर लिया है जिसका एड्रेस 101 है। तो यहाँ पे मैं इसको जूम कर रहा हूँ कि ये किसी बैंक का सर्वर है। तो अब क्या करेगा, ये जो विक्टिम है वो अपने ब्राउज़र पे जाएगा। ब्राउज़र पे जाके हम जनरली क्या करते हैं, ऑलमोस्ट डेली लेवल पे हम अपने जो ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस वगैरह करते रहते हैं, कभी बैंक की साइट पे विजिट करते हैं, कभी ईमेल वगैरह असेस करते हैं। मीन जहाँ पे भी हमें यूज़र नेम पासवर्ड वगैरह की ज़रूरत पड़ती है, तो हम यहाँ से क्या है, विक्टिम क्या करेगा, इस सिस्टम को असेस करने की कोशिश करेगा। और जैसे ही ये साइट को असेस करने की कोशिश, हमें पता है हमने कोई बैंक की साइट नहीं बनाई हुई है, जस्ट हम एज्यूम कर रहे हैं कि ये किसी बैंक का सर्वर है। तो यहाँ से बैठ के विक्टिम क्या करेगा, ये बैंक जहाँ ये जो भी वेब सर्वर है उसको असेस करेगा। जैसे ही असेस करेगा वो यूज़र नेम पासवर्ड पूछेगा, तो ये विक्टिम क्या करेगा, यूज़र नेम पासवर्ड उसको दे देगा। अब हम देखेंगे ये सिस्टम देखो यहाँ से यहाँ कम्युनिकेशन हो रही है और अटैकर यहाँ पे बैठा हुआ है। अब हम देखेंगे कि क्या अटैकर ये जो यूज़र नेम पासवर्ड इंटर किया हुआ है, क्या वो उसको कैप्चर कर लेगा कि नहीं कर लेगा। तो ये हम देखने के लिए क्या करते हैं, हम यहाँ से बैठ के इसको असेस करते हैं, फिर यहाँ पे जाके देखते हैं कि प्रैक्टिकली कि या उसने कैप्चर कर लिया। अगर कैप्चर कर लिया तो कैसे कर लिया, कौन सी चीज़ उसने यूज़ की है। तो हम सबसे पहले यहाँ से बैठ के इसको असेस करते हैं। तो हम ये विक्टिम सिस्टम पे हम चले जाते हैं। अब जब आपका सिस्टम इन्फेक्ट हो गया तो आप अपने ब्राउज़र को यूज़ करके अलग-अलग चीज़ें करोगे। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, हम अपनी जो साइट है उसको ओपन करते हैं। तो यहाँ पे हम साइट के नाम की बजाय हमने उसका आईपी एड्रेस दे देते हैं। तो हमें पता है कि साइट्स को हम आईपी एड्रेस से भी ओपन कर सकते हैं। तो वो अब हमारे से क्या पूछेगा, जो भी हमारा वहाँ पे जो भी यूज़र नेम पासवर्ड जो भी हमारी डिटेल्स हैं, तो हम उसको क्या कर देंगे, उसको भर देंगे और जो भी पासवर्ड है वो हम दे देंगे। तो वो हमारी बैंक की साइट ओपन कर देगा। बट अब हम देखना चाहते हैं कि भाई ये कैप्चर कर रहा है कि नहीं कर रहा। अब यहाँ से यहाँ कम्युनिकेशन हो जाएगी, ये तो बहुत दूर था, बट भाई इंटरनेट पे सारे सिस्टम कनेक्टेड होते हैं। ये जो हैं ये हम देखना चाहते हैं कि इसने ये कैप्चर कर लिया कि नहीं कर लिया, और उसके लिए वो किस चीज़ को इस्तेमाल कर रहा है। तो अब हम अटैकर के सिस्टम पे आते हैं। अटैकर सिस्टम पे आप देखोगे यहाँ पे एक ऑप्शन है Keylogger. तो ये प्रो जो Trojan horse इतना डेंजरस है कि ये Keylogger भी है वहाँ पे इंस्टॉल कर देता है विक्टिम सिस्टम में। Keylogger क्या होता है कि जो भी की आप टाइप करोगे वो उसको कैप्चर कर लेगा।
और यहाँ पे हम क्लिक करते हैं और यहाँ पे हम क्या करते हैं, रीड लॉग। तो यहाँ पे वो क्या दिखा रहा है, विपिन, जो भी उसका पासवर्ड वगैरह आती है वो हमें शो कर रहा है कि ये वाला, ये जितने भी हमने पासवर्ड इंटर किया है Vipin one two three four five six उसने दिखा दिया है कि इस साइट को असेस करने की कोशिश की। मीन जो भी आप टाइप करोगे, जो भी आप कीबोर्ड को यूज़ करके करोगे तो वो क्या करेगा। इसलिए बैंक वाले आपको क्या करते हैं, जब उनकी साइट पे जाते हो आप वर्चुअल कीबोर्ड आप यूज़ करो, वो रिकमेंडेड है, अदरवाइज़ की Keylogger. और ध्यान रखना Keylogger अगर आप किसी भी सर्च इंजन पे जाके सर्च मारोगे कि Keylogger, हज़ारों Keylogger के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। आप उन्हें इंस्टॉल कर लेना है और ये एक सबसे आसान टूल होता है किसी को हैक करने का। और आजकल तो क्या है, हार्डवेयर Keylogger भी आते हैं, जिसको हम जहाँ पे हमारा कीबोर्ड लगता है वहाँ पे हम लगा देते हैं और उसके बाद वहाँ पे कीबोर्ड फिट कर देते हैं। अब कोई भी वहाँ पे काम करेगा तो क्या करेगा, वो सारी चीज़ें वो एक यूएसबी टाइप का होता है, उसमें Keylogger में, हार्डवेयर Keylogger में स्टोर हो जाएगी फाइल, और बाद में वो जो पर्सन है जिसने वो लगाया उसको वो निकाल के उसके बाद उसको फाइल को ओपन कर लेगा, तो सारे यूज़र नेम एंड पासवर्ड। इसलिए हमेशा ध्यान रखना है कि आप जब भी अपने कोई क्रिटिकल इंफॉर्मेशन कोई साइट्स यूज़ करना चाहते हो जहाँ पे यूज़र नेम पासवर्ड यूज़ हो रहा है, तो अब आप किसी का सिस्टम यूज़ ना करो। हमें नहीं पता कि उसने Keylogger वगैरह इंस्टॉल किए हुए हैं क्या नहीं किया हुआ है। जब पब्लिक प्लेस पे कम से कम यूज़ करना है। मेरे केस में मैं कभी भी कुछ मर्जी हो जाएगी अपने लैपटॉप के अलावा मैं कहीं से भी, जहाँ अपने मोबाइल के अलावा कहीं से भी मैं अपने कोई भी रिसोर्सेज असेस नहीं करता हूँ। ये मैंने रूल एंड रेगुलेशंस बना रखे हैं। तो Keylogger भी एक और डेंजरस malware है। तो अब यहाँ पे हम क्या कर देते हैं, इसको डिलीट कर देते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या देखा है कि ए, ए, क्या मैकेनिज्म है। Trojan horse कुछ चीज़ों को और भी इंस्टॉल कर देता है, जैसे Keylogger। और Keylogger का क्या फंक्शन है, Keylogger जितनी भी कीज़ हम टाइप करेंगे उसको वो एक फ़ाइल में सेव करता रहता है, जिससे हमें क्या कर देंगे, यूज़र नेम एंड पासवर्ड मिल जाते हैं। तो यहाँ तक हमने देखा था कि Trojan horse को कैसे क्रिएट करना है, डिलीवर पेलोड को कैसे करना है, जब विक्टिम इन्फेक्ट हो जाएगा तो उसने कैसे कनेक्ट करना है। फिर हमने देखा कि इसके अंदर इनबिल्ट Keylogger भी है। अब हम देखेंगे कि हमारे पास बहुत सारे जो malware डिटेक्शन वगैरह टूल्स हैं, उसमें से हम एक आधे को यूज़ करके देखेंगे कि भाई ए, ए, कैसे हम इन चीज़ों को detect वगैरह कर सकते हैं। सबसे पहले हमें कोई भी जो malware डिटेक्शन टूल है उसको इंस्टॉल करना पड़ेगा। उसके बाद हम देखेंगे कि ए, उसको वो कैसे उस चीज़ों को क्या कर सकता है, detect कर सकता है और उसको रिमूव कर सकता है।